इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं दोस्तों, जहाँ पर एक एक करके चलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें जानना आप सभी दोस्तों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा वी सपोर्ट इंडिया। पहली बड़ी खबर बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट का चला है केंद्र सरकार और चुनाव आयोग पर एक साथ हथौड़ा। जी हां दोस्तों, तीन दिसंबर को पाँच राज्यों के चुनावी नतीजे आने हैं, उससे पहले सुप्रीम कोर्ट बड़ी कार्रवाई के मूड में नजर आ रहा है। अक्सर देखा गया है कि चुनाव आयोग बीजेपी के इशारे पर ही काम करता है, भाजपा नेताओं पर कोई भी कार्रवाई नहीं होती है, विपक्षी नेताओं को नोटिस भी जारी कर दिए जाते हैं। इस बीच प्रधानमंत्री के खिलाफ कार्रवाई कर सके ऐसा होना चाहिए मुख्य चुनाव आयुक्त। सुप्रीम कोर्ट की बड़ी टिप्पणी सामने निकल के आई है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी टिप्पणी में आगे कहा है कि चुनाव आयोग को सरकार की हां में हां मिलाने वाला नहीं होना चाहिए, बल्कि निष्पक्ष और भयभीत होना चाहिए, डरने वाला नहीं होना चाहिए। बताते चले, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति के लिए परामर्श प्रक्रिया में देश के प्रधान न्यायाधीश यानी कि CJI को शामिल करने से निर्वाचन आयोग की स्वतंत्रता सुनिश्चित होगी। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा है कि मुख्य चुनाव आयुक्त तो ऐसा होना चाहिए जो कि यहां पर प्रधानमंत्री तक पर कार्रवाई कर सके, ना कि सरकार की हां में हां मिलाने वाला मुख्य चुनाव आयुक्त तो होना चाहिए। ये यहां पर सुप्रीम कोर्ट की बड़ी टिप्पणी सामने निकल के आई है। दोस्तों लग रहा है कि अब सुप्रीम कोर्ट पूरी तरह से एक्शन में नजर आ रही है और यहां पर एक बड़ी कार्रवाई देखने को मिल सकती है चुनाव आयोग और केंद्र सरकार पर। दोस्तों अगर आप लोग भी मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ही देश के लोकतंत्र को बचाएगा तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों एक और बड़ी खबर बताते चलें, भारत जोड़ो यात्रा ने भारतीय राजनीति में लाया है बदलाव, मोहब्बत शब्द को चर्चा में वापस ला दिया। Rahul Gandhi का बड़ा बयान सामने निकल के आया है। दोस्तों बताते चलें, तेलंगाना चुनाव के लिए हैदराबाद के एक क्षेत्र में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi ने दावा किया है कि उनकी भारत जोड़ो यात्रा ने भारतीय राजनीति को हमेशा के लिए बदल दिया है, क्योंकि इसने राजनीतिक चर्चा में मोहब्बत शब्द को वापस ला दिया है। बताते चलें, चुनावी रैली को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि महात्मा गांधी के समय में राजनीति में मोहब्बत शब्द का इस्तेमाल किया जाता था। भारत जोड़ो यात्रा से पहले कोई भी राजनीति में मोहब्बत शब्द का इस्तेमाल नहीं कर रहा था।
हमने राजनीति में प्यार को बढ़ावा दिया। Rahul Gandhi ने दोहराया है कि उनका लक्ष्य नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलना है। तेलंगाना में मोहब्बत की दुकान खुल रही है, अगले साल केंद्र में भी मोहब्बत की दुकान खुलेगी। ये यहाँ पर Rahul Gandhi ने हुंकार भरी है दोस्तों। आप लोग दोस्तों Rahul Gandhi का समर्थन करेंगे या नहीं, केंद्र में मोहब्बत की दुकान खोलने में अपनी राय भी जरूर बता सकते हैं। अगर समर्थन करेंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। CJI डीवाई चंद्रचूड़ अब रुकने वाले नहीं हैं, मोदी सरकार को लगा दी है फटकार, कहा किस कानून के तहत कर रहे हैं मनमानी। CJI डीवाई चंद्रचूड़ की बेंच ने केंद्र सरकार से पूछा, आप एक आईएएस अधिकारी पर आखिर क्यों अटके हैं? क्या है पूरा मामला बताते चलें। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि वह नए चीफ सेक्रेटरी की नियुक्ति होने तक दिल्ली के मौजूदा मुख्य सचिव नरेश कुमार का कार्यकाल सीमित अवधि तक के लिए बढ़ाना चाहती है। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने केंद्र सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहे सॉलिसिटर जनरल से पूछा कि सरकार किस प्रावधान के तहत में ऐसा करना चाहती है। बताते चलें आप लोगों को, इससे पहले ईडी के प्रमुख के मामले में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला था। ईडी प्रमुख का कार्यकाल मोदी सरकार लगातार बढ़ाए जा रही थी, लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट का डंडा चला, जिसके बाद यहां पर नए प्रमुख को लेकर के आई केंद्र सरकार। लेकिन अब यहां पर केंद्र की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने CJI डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन जजों की बेंच को बताया कि जब तक नई नियुक्ति नहीं हो जाती है, हम वर्तमान मुख्य सचिव का कार्यकाल बढ़ाना चाहते हैं। इतना कहते ही यहां पर CJI भड़क गए और फटकार लगा दी केंद्र सरकार को और पूछा कि यहां पर किस कानून के तहत केंद्र सरकार ऐसा करना चाहती है और एक आईएएस पर ही आकर के क्यों अटक जाती है हर बार। ये यहां पर खबर है। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तेलंगाना विधानसभा चुनाव के प्रचार का शोर थमा है। सभी 119 सीटों पर 30 नवंबर को होगा मतदान। जी हां दोस्तों, तेलंगाना विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार अभियान मंगलवार शाम को समाप्त हो गया है। प्रचार के आखिरी दिन सत्तारूढ़ बीआरएस, कांग्रेस और बीजेपी के शीर्ष नेताओं ने पूरी ताकत झोंकते हुए राज्य भर में कई जगह पर चुनावी रैलियों को संबोधित किया है और रोड शो करके भी लोगों से वोट करने की अपील की है। उम्मीदवारों और उनकी पार्टियों ने मतदाताओं को लुभाने के लिए यहां पर ताबड़तोड़ रैलियां राज्य के अंदर की हैं। बताते चले, कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी, राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत और राज्य कांग्रेस प्रमुख रेवंत रेड्डी ने पार्टी उम्मीदवार के समर्थन में रोड शो के साथ में अपना अभियान समाप्त किया है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, कांग्रेस पार्टी ने तेलंगाना के अंदर पूरी ताकत झोंक दी है और वहीं सोनिया गांधी प्रचार करने नहीं पहुँच पाई, लेकिन माना जा रहा था कि वे प्रचार करने पहुंचेंगी, एक विशाल रैली की जाएगी, लेकिन वे नहीं पहुँच पाई, जिसके कारण यहाँ पर एक वीडियो संदेश उनकी तरफ से जारी किया गया है तेलंगाना की जनता के लिए। ये यहाँ पर खबर है दोस्तों। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। दिल्ली की अदालत ने संजय सिंह की जमानत याचिका पर ईडी को नोटिस भेजा है, 6 दिसंबर तक जवाब दाखिल करने को कहा। जी हां दोस्तों, दिल्ली की एक अदालत ने आबकारी नीति मामले में आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की जमानत याचिका पर ईडी को नोटिस जारी किया है। बताते चलें, राउज एवेन्यू कोर्ट के विशेष न्यायाधीश एम के नागपाल ने ईडी को 6 दिसंबर तक जवाब दाखिल करने को कहा है। न्यायाधीश ने केंद्रीय जांच एजेंसी से आरोपी को जवाब की प्रति उपलब्ध कराने के लिए भी यहां पर कहा है। इससे पहले 24 नवंबर को कोर्ट ने संजय सिंह की न्यायिक हिरासत 10 दिनों के लिए 4 दिसंबर तक बढ़ा दी थी। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि संजय सिंह ने जमानत याचिका दायर की है, जिस पर ईडी को नोटिस जारी किया गया है और जवाब तलब किया गया है। दोस्तों इसके साथ ही एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। अरविंद केजरीवाल की बढ़ेंगी मुश्किलें, गोवा की अदालत ने भेजा है समन। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, रिश्वतखोरी का लगा है आरोप। गोवा की एक अदालत ने आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के एक कथित मामले में आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल को समन जारी किया है। कोर्ट ने उन्हें 29 नवंबर को यानी कि आज उपस्थित रहने के लिए कहा है। आम आदमी पार्टी की स्थायी इकाई ने कहा है कि उसे समन मिला है, लेकिन उसे दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाफ में आपराधिक मामले के विवरण की जानकारी बिल्कुल भी नहीं है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि एक बार फिर से यहाँ पर अरविंद केजरीवाल को समन जारी किया गया है। इससे पहले भी कई मामलों में, अलग-अलग मामलों में समन जारी किया जा चुका है केजरीवाल को। इस समय की दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को दोस्तों शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।